Hello and welcome to JAI BHASKAR CLASSES. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं ऑस्कर वाइल्ड का लिखा एक मशहूर प्ले जिसका नाम है द importance of being earnest. चलिए शुरू करते हैं। अर्नेस्ट नाम होने का महत्व। बचपन में अपने परिवार से रेलवे स्टेशन पर बिछड़ गए एक बच्चे की कहानी को दर्शाता है यह प्ले। दो दोस्त एवं उनकी प्रेमिकाओं की कहानी को भी दर्शाता है यह प्ले। इस प्ले के मुख्य कैरेक्टर यानी मुख्य पात्र हैं जो इस नाटक में हैं वो है Algernon, Jack, Gwendolen, Cecily, Lady Bracknell और मिस प्रिज्म। अब एल्गर्नॉन और जैक दोनों बहुत गहरे दोस्त होते हैं और लेडी ब्रैकनेल की एक डॉटर होती है जिसका नाम होता है गैंडोलिन। अब जैक जो है वो गैंडोलिन से बहुत प्यार करता है और जैक की एक नीज होती है सिजली। अब एल्गर्नॉन और सिजली भी आपस में बहुत प्यार करते हैं। और मिस प्रिज्म जो होती है वो इन वो गवर्नेस होती है लेडी ब्रैकनेल की सिस्टर की। तो प्ले शुरू करते हैं। एल्गर्नॉन और जैक दोनों बहुत ही गहरे दोस्त होते हैं। तो जैक जो है वो कंट्री में रहता है और एल्गर्नॉन जो है वो लंदन में रहता है। अब जैक अपनी लाइफ में एक डबल रोल वाली लाइफ जीता है, यानी वो जब भी वो आसपास के लोगों से बोर हो जाता है या उसे कुछ चीज़ अटेंड नहीं करनी होती है तो वो यह कह यह कहकर लंदन चला जाता है कि वह अपने भाई से मिलने जा रहा है जो बहुत बीमार है, और वह लोगों को अपने भाई का नाम अर्नेस्ट बताता है। पर असल में जैक और अर्नेस्ट दोनों एक ही व्यक्ति है और जैक अपने इस फेक नाम अर्नेस्ट को रख लेता है और जब भी वो लंदन जाता है तो अर्नेस्ट नाम से ही जाना जाता है। अब वहाँ पे एल्गरनॉन की एक कज़िन होती है गैंडोलिन। जैक उससे बहुत प्यार करता है और उसको अपना नाम अर्नेस्ट बताता है। अब एक बार क्या होता है कि जब जैक वापस कंट्री साइड आ रहा होता है तो वो एल्गरनॉन के घर पे अपना सिगरेट केस भूल जाता है। उस सिगरेट केस पे लिखा होता है कि ये आपकी प्यारी सिजली की तरफ से अंकल जैक के लिए एक भेंट। एल्गरनॉन यह पढ़कर बहुत उत्साहित हो जाता है और वह सिजली से मिलना चाहता है। तो जैक उसे बताता है कि सिजली उसकी नीज है जो कंट्री में रहती है। और इसी बीच लंदन में गैंडोलिन की मदर मना कर देती है कि वो जैक की शादी अपनी डॉटर गैंडोलिन से नहीं कर सकती, क्योंकि जैक एक हैंडबैग में पाया गया था जो कि एक रेलवे स्टेशन पर मिला था। इसके अब आगे बढ़ते हैं प्ले में। तो सिजली जो है वो एल्गरनॉन से प्यार करने लग जाती है, क्योंकि एल्गरनॉन जब कंट्री पहुंचता है तो वो सिजली को अपना नाम अर्नेस्ट बताता है और हमेशा से ही सिजली अर्नेस्ट नाम के व्यक्ति से प्यार करती है जो उसके अंकल का भाई होता है। और इसी बीच मिस प्रिज्म आती है और लेडी ब्रैकनेल को पहचान लेती है। और लेडी ब्रैकनेल और मिस प्रिज्म आपस में एक दूसरे को पहचान लेते हैं। मिस प्रिज्म कहती है कि वो पहले लेडी ब्रैकनेल की जो बहन थी उसकी गवर्नेस थी और वो एक बेबी बॉय उससे रेलवे स्टेशन पर छूट गया था। अब जैक जब ये बात सुनता है तो वो एक हैंडबैग लेकर आता है। यह वही हैंडबैग होता है जिसमें जैक पाया गया था रेलवे स्टेशन पे। मिस प्रिज्म इस हैंडबैग को पहचान लेती है और इससे यह साफ हो जाता है कि जैक ही ब्रैकनेल की बहन का लड़का है। पर गैंडोलिन जो है वो उसी व्यक्ति से प्यार करना चाहती है जिसका नाम अर्नेस्ट है, इसलिए वो उदास हो जाती है और वो जैक से शादी नहीं करना चाहती। इसी बीच लेडी ब्रैकनेल जो है वो जैक को बताती है कि उसका नाम उसके फादर के नाम के ऊपर रखा गया है जो मिलिट्री में एक जनरल थे। तो जैक एक मिलिट्री रेफरेंस की बुक को ढूंढता है और उसमें वो उसको पता चलता है कि उसके फादर का नाम अर्नेस्ट है। यह सुनकर जैक बहुत ही खुश होता है कि उसका जो फेक नाम जो इतने दिन वो उसने रखा हुआ था वही उसका रियल नाम है। जब ये बात गैंडोलिन को पता चलती है तो वो भी जैक से शादी करने के लिए राज़ी हो जाती है और इधर सिजली और एल्गरनॉन भी एक दूसरे से शादी के लिए तैयार हो जाते हैं। तो ये दोनों कपल आपस में शादी कर लेते हैं और एंड में जैक जो है वो सबको बताता है कि आज उसे ज़िंदगी में पता चला कि अर्नेस्ट होने का क्या महत्व है। अब हम अर्नेस्ट का मीनिंग समझते हैं। Someone who is sincere and eager to know something, यानी ऐसा व्यक्ति जो जानने के लिए हमेशा उत्सुक रहता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद।